पॉली टेखनिक चात्र और अस्थानिय लोगों के बीच हुई माल पिर अस्थानिय लोगों ने चात्रों पर लगाया च्छेर खानी का आरू मौके पर पहुँची कई थानों की पुलिस दर्बंगा विश्विद्य अले थाना चितर के कैंदरबाद इसके तराज़ के पॉलिटेखनिक कॉलिज के चात्रों के द्वारा किया जा रहा है लगदार उगदर की घटना से अस्थानिय लोग काफी परिशान चल रहे हैं तासर मामला कॉलिस में पढ़ने वाले चात्रों की द्वारा च्छेट खानी का है जिसको लेकर पॉलिटेखनिक चात्रों और अस्थानिय लोगों के बीच मालपीट की घटना गुरुआ को हो गए जिसके बाद इसके सूचन अस्थानी पर शासन को दीके सूचना मिलता ही कई थानों की पुलिस मौके पर पहुँच कर मामले को शान्त करते हुए मौके पर कैम कर रहे हैं वह अस्थानी लोगों का कहना है कि पॉलिटेखनिक के चात्रों के द्वारा लगदार वीफिन परकार की घटना को अंचाम दिया जाता रहा है वह अस्थानी परशासिक को अधिकारियों द्वारा अस्थानी लोगों और चात्रों के बीच मेल मिलाप करा कर घटना को लीपा पोती के एजाने का खेल लंबे समय से खेला जा रहा है जिसके कारण कॉलेज में पर रहे चात्रों का मनुवल काफी बन गया है उन्होंने कहा कि जिस वक्त कॉलेज के अस्थापना हुई थी हम लोग काफी आहिडित थे कि जिला का नाम रोशन होगा यहां से परकर चात्र चात्राएं दिल्ली, मुंबई, कॉलकता, गुजराद समीत, विदेश जाकर नौपनी करेंगे लेकिन पॉलोटेक्निक की पढ़ाय शुरूख होने के बाद से ही चात्रोद्वारा उत्पाद मचाना, हंगावा करना एक आदित से बन गई चात्रोद्वारा कभी चात्राओं के साथ बद सुरूखी तो कभी अस्थानी लोगों के साथ अबदर वेवाल किया जाता रहा है जिसके कारण यहां का महौल आशान्त हो गया तथा परशासन का भी सिर्दर्ण बन गया है कई बार तो यहां के चात्र कॉलिज परशासन और जिला परशासन से भी उलज गया है करुड़ दो पर तो यहां का इलज परशान्त हो बहीं है